नमस्कार दोस्तों हमारी YouTube चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक्स वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्यपून टोपिक लेकर आया हूँ चीया बीजों के वीजेनी इन बीजों के दस फाइदे जान दंग रह जाएंगे आप ये मोटापा और कोलिस्टोल कम करते हैं तो हर देरोग और कैंसर से बचाते ही दात और हाडियों के लिए संचीवनी है चीया सीड जो की दिखने में होती है चोटी मगर इसके गुन होते हैं बहुत बड़े दोस्तों चीया सीड को सूपर सीड की सिरेणी में रखा जाता है इनमें फाइबर और पाणी की मात्रा बहुत अधिक होती है जो सरेण में जाकर हमारी अंदरुनी ताकत को बनाए रखने में साहक होती है इसमें आइरन, प्रोटीम, फाइबर तथा ओमेगा थ्री फ्रिक्टी एसिड पाये चाता है तो आईए दोस्तों जानते हैं चीया बीजों के चमतकारी फाइदों के बारे में इन बीजों के निमित सेवन से इनफ्रामेशन यानि सूजन पर नियंतर में साहेता मिलती है यह सूजन सरीर का शर्ण करने वाले कई रोगों का काम है वजन कम करने के लिए तुलसी परजाते के बीज बहुत साहक होते हैं क्योंकि यह आपकी भूग को दबाते हैं फ्री रेडिकल्स को बाहर निकाले यह ओमेगा थ्री ओयल का सबसे बड़ा स्त्रोथ है यह ओयल हर्दे और कोलिस्टोल समंदी समस्याओं के लिए बहुत महत्यब हों है इन बीजों में एंटियों अक्जेंट बीपरपूर मातरा में पाय जाते हैं यह सरीर में से फ्री रेडिकल्स को बाहर निकालने में बहुत अधिक साहक होते हैं फ्री रेडिकल्स का सीधा सम्मद हरते रोग और कैंसर से होता है मस्तिक्स कोशिकाउं और तंतरी का तंतर ये बीज वनस्पदी अधारित प्रोटियन के बहुत बड़ी अस्तुरूत है ओमेगा-3 वसी अमल मस्तिक्स कोशिकाउं और तंतरी का तंतर को मजबूत कर भूलने की बिमारी और पागलपन जैसे रोगों से बचाता है यह सरीर के तामान को कंट्रोल लगता है इसमें लोहा, ओमेगा-3, फ्रिटी एसिड, पोटासिम और मेगनीसिम से भरे होते हैं इन गुलों के चलते ही ये बीज हमारी अंधुरूनी ताकत को बनाए रखने में सहयक होते हैं सूजन, चिया के बीजों के निमित सेवन से सूजन की परिसानी दूर होती हैं एक गिलास पानी में एक चमच चिया के बीजों को आदे घंटे के लिए भी गोई आदे घंटे बाद इन बीजों वाला पानी गाड़े घोल में बदल जाएगा इस घोल को पीने से पाचन पर नाली बहुत ही अच्छी होती है इससे में फाइबर की उच्छे मातरा पाई जाती है मोटापा वजन कम करने या मोटापा घटाने के लिए चिया यानि तुलसी पर जाती के बीच बहुत अधिक साहक है क्योंकि यह भूग को सांथ करते हैं चिया बीचों को भोजन के रूम में इस्तमाल करने से भूग कम लगती है यह बीच पानी को अफसोसित करने की समता रखते हैं जिसकर यह एक जैल पधारत में बतल जाते हैं और मोटापा कम करने में मदद करते हैं चिया बीज कलोरी की कम मातरा के साथ सभी पोचक्ततों की कमी को भी पूरा करते हैं कोलिस्टॉल को कंट्रोल करना चिया के बीजों में ओमेगा-3 ओयल का गुन पाहच आता है जो हर्दे और कोलिस्टॉल की समस्यों को दूर करने में हमारी मदद करता है चिया के बीजों में ओमेगा 3 ओयल होता है जो कोलिस्टूल को सरीर से बाहर निकालता है जो खराब कोलिस्टूल होता है हर्दे रोग और कैंसर से बचाओ चिया के बीजों में एंटियोक्षजन प्रियापत मातरा में होते हैं जो सरीर से प्रे रेडिकल्स को बाहर निकालने में मदद करता है प्रे रेडिकल्स का सम्मन हर्दय यानि दिल के रुप और कैंसर से होता है ये बीज हमारे हर्दय के लिए एक वर्दान की तरह काम करते हैं तंतरी का तंतर को मजबूत करना वनस्पती के अधार पर चिया के बीज प्रोटीन वे अवस्थक अन्य पोशक ततों का मुखे स्त्रोथ हैं जिनकी सेवन से मासपेशिया, मस्तिक सकोशिका है और तंतरी का तंतर को मजबूत किया जाता है चिया के बीजों का सेवन करने से भूलने की बिमारी जैसे रोग से हमें छुटकारा मिलता है सरीर का तामान स्थिर रखना चिया के बीजों को रोजाना खाने से प्रियाप्त पोशन मिलता है साथी सरीर का तामान भी स्थिर रहता है इसमें iron, omega-3 fatty acid, potassium, magnesium वे अन्मे गुन पाई जाते हैं इन गुनों को से व्यक्ति को अंदरुनी ताकत को बनाए रखने वे सुधारने में मदद मिलती है दात और हडिया मजबूत चिया के बीजों का सेवन करने से 18 फिसंदी कैलसियम की कमी पूरी होती है जो दात और हडियों को मचबूत बनाने में मदद करता है इसलिए इन गुनों का रोजाना अपने भोजन में आपको जरूर सामिल करना चाहिए तो दोस्तों आप भी चिया के गुनों का इस्तमाल करके इन से होने वाले फा合़ों को उठा सकते हैं तो दोस्तो यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज साथ हमारी वीडियो को लाइक वशेयर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबर्दस टिफ्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं और सुख में जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तो